सचिन जी, सबसे पहले तो ये बताइए कि लोकसभा चुनाव के जो नतीजे आए उसमें कांग्रेस पार्टी को उम्मीद तो बहुत थी, लेकिन मामला आके 99 पे ही अटक गया। तो इसको आप सफलता के रूप में देखते हैं या कुछ छूट गया बीच में?
बहुत बहुत धन्यवाद विनोद जी आपका और आप सभी लोगों का जो यहाँ पर उपस्थित हैं। आपने सवाल पूछा कि कांग्रेस का जो संख्या बल है उसको सफलता गिनना चाहिए, असफलता गिनना चाहिए। मैं ऐसा मानता हूं कि ये जो जनादेश आया है जनता का, ये हमारे लोकतंत्र के जीवित होने का, हमारे मतदाताओं का जागरूक होने का और देश में, गणतंत्र में, लोकतंत्र में पक्ष विपक्ष की जो अहम भूमिका है उसको दोबारा रेखांकित करने वाला चुनाव था। आपने हमारी बात करी, हम तो विपक्ष में थे, हम चुनाव लड़ रहे थे तो हमारे सब नेताओं पर केस, इनकम टैक्स, ईडी, हमारे खाते सीज कर दिए, सब कुछ करने के बावजूद भी कांग्रेस का संख्या बल दुगना हुआ। और जो अंतिम आंकड़ा है पार्लियामेंट के अंदर विनोद जी, जो एनडीए है जिसकी सरकार आज है दो सौ चौरानवे और जो विपक्ष है लगभग 235। तो इंडिया अलायंस का जो गठबंधन था, जो प्री पोल अलायंस था, उसने देश में एक लोगों को उम्मीद जगाने का काम किया है।
जी।
और पब्लिक ने भी जो मतदान किया वो एक खंडित जनादेश था, किसी भी दल को बहुमत नहीं मिला और दो दो बैसाखियां लेकर ये सरकार का तीसरी बार निर्माण हुआ है। और जहां तक हमारी बात है, कांग्रेस ने निश्चित रूप से उत्तर भारत में, जहां अक्सर कहा जाता था कि जब द्विपक्षीय मुकाबला होता है भाजपा कांग्रेस का, तो कांग्रेस का हमेशा परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहता, लेकिन इस बार आप देखिए हरियाणा जहां हम बैठे हैं आधी सीट कांग्रेस पार्टी ने जीती है, राजस्थान में 25 में से 11 सीट बीजेपी हारी है और उत्तर प्रदेश के परिणाम आपको मालूम है। इसलिए हम, हम समझते हैं हमारा परफॉर्मेंस बहुत बेहतर रहा। सरकार बनाना ना बनाना वो एक समीकरण का खेल है, लेकिन कांग्रेस की नीति, कांग्रेस का मैनिफेस्टो, हमारा प्रचार, हमारा लीडरशिप, उस सबको जनता ने स्वीकार किया है, इस चुनाव ने स्पष्ट किया।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।